दो दिन के दोरे पर रूस पहुंचे पियम मोधी को रूसी राष्टपती ब्लादमीर पुतीर ने पढ़ान मंत्री नरेंद्र मोधी को रूस के स्रवुच नागरिक सम्मान अर्डर आफ सेंट एंट जीव द एपोस्टल से सम्मानित किया प्रधान मंत्री ने राष्टपती पुतीन को धन्यवाद दिया उन्होंने कहा कि 140 क्रोड भार्थियों का सम्मान है या भारत रूस के बीच सदियों पुरानी दोस्ती का प्रतिबिम्ब है प्रधान मंत्री ने कहा कि या भारत रूस के बीच बिसेस और विसेसाधिकार प्रा करते रहे हैं भारते प्रदान मंत्री ने भारत और रूस के लोगों के बहतर भविस के लिए भी बात की सुनिये पिया मोदी ने सम्मानित होने पर रूस और ब्लादमीर पुतीन के लिए क्या कुछ कहा Your Excellency और मेरे मित्र राश्पति पूतीन रूस के सर्वोच एवोर्ड से सम्मानित करने के लिए मैं रदय से आपका आभार व्यक्त करता हूँ यह सम्मान केवल मेरा सम्मान नहीं है यह 140 करोड भारत वाशियों का सम्मान है यह भारत और रूस की सद्यों पुरानी गहरी मित्रता और आपसी विश्वास का सम्मान है यह हमारी स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टनर्शिप का सम्मान है एक्सलेंसी पिछले लगभग धाई दसक से आपके नेत्रूतों में भारत और रूस के सम्मंद हर दिशा में मजबूत हुए हैं और हर बार नई उचाईयों को प्राप्त करते रहें आपने दोनों देशों के बीच जिन स्ट्रेटिजिक समंधों की नीव रखी थी वो गुजरते समय के साथ और मजबूत होकर निखरी है पीपल टू पीपल पार्टनर्शिप पर आधारित हमारा पार्शपरिक सहयोग हमारे लोगों के बहतर भविश्की उम्मीद भी बन रहा है गारंटी भी बन रहा है आज की चर्चाओं में भी हमने सभी ख्षेत्रों में आपसी सहयोग को मजबूत करने के लिए नए और महत्वपून निर्णे लिए है हमारे संबंद केवल दोनों देशों के लिए ही नहीं पूरे विश्व के लिए भी अत्यंत महत्वपून है आज के वैश्विक वातावरन के परिप्रेश में भारत और रूस की पार्टनर्शिप और भी एहम हो जाती है हम दोनों विश्वास रखते हैं कि वैश्विक स्थिर्ता और शांती के लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए आने वाले समय में हम मिलकर इसी दिशा में काम करते रहेंगे एक्सेलेंसी एक बार फिर इस सम्मान के लिए मैं 140 करोड भारत वासियों की और से आपका रूसी सरकार का और रूस के लोगों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ